हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बायोडाटा यानी कि resume बनाना सीखेंगे कि किस प्रकार से अपना बायोडाटा बनाया जाता है। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करें। तो देखिए, बायोडाटा में सबसे पहले लिखा जाता है अपना नेम यानी कि अपना नाम। तो जो भी आपका नाम होगा यहाँ पर लिख दीजिएगा सामने में। इसके बाद लिखा जाता है फादर्स नेम यानी कि अपने पिता का नाम। तो जो भी आपके पिताजी का नाम होगा इस प्रकार से लिख दीजिएगा। इसके बाद मदर्स नेम, माता का नाम, तो यहाँ पर अपने माता का नाम लिखना है। और इसके बाद लिखना है डी ओ बी यानी कि डेट ऑफ बर्थ। तो जो भी आपका जन्म तिथि होगा यहाँ पर इस प्रकार से लिख देना है। इसके बाद लिखना है अपना सेक्स यानी कि लिंग। तो यहाँ पर अगर आप मेल हैं तो मेल लिखेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो यहाँ पर फीमेल लिखेंगे। इसके बाद लिखना अपना ब्लड ग्रुप यानी कि रक्त समूह। तो जो भी आपका ब्लड ग्रुप होगा ए बी, ए बी या ओ, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा। इसके बाद लिखना है अपना एड्रेस यानी कि अपना पता। तो इस प्रकार से अपना एड्रेस लिखिएगा, विलेज गांव का नाम, पोस्ट का नाम, पुलिस स्टेशन थाना का नाम और डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिला का नाम। ये सब लिखने के बाद लिखना है अपना कॉन्टैक्ट नंबर यानी कि अपना मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर इस प्रकार से अपना मोबाइल नंबर लिख लीजिएगा। कॉन्टैक्ट नंबर लिखने के बाद लिखना है अपना ईमेल आईडी। तो जो भी आपके ईमेल आईडी होगा यहाँ पर लिखिएगा इस प्रकार से at the rate Gmail dot com. इसके बाद लिखना है नेशनलिटी यानी कि राष्ट्रीयता। तो यहाँ पर हम लोग भारतीय हैं इसलिए यहाँ पर इंडियन लिखे हैं। इसके बाद लिखना है मैरिज स्टेटस। अगर आपका शादी हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे मैरिड, अगर आपका शादी नहीं हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे अनमैरिड। इसके बाद लिखना है अपना क्वालिफिकेशन। तो जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा इस प्रकार से लिख लीजिएगा। सबसे पहले लिखिएगा नेम ऑफ एग्जाम। तो यहाँ पर नेम ऑफ एग्जाम में टेंथ लिखे हैं। इसके बाद नेम ऑफ बोर्ड यानी कि आपने इस एग्जाम को किस बोर्ड से दिया है, Bihar board, UP board, MP board, तो यहाँ पर बोर्ड का नाम लिखिएगा। इसके बाद लिखना है पासिंग ईयर कि आपने इस एग्जाम को किस ईयर में, किस वर्ष में पास किए हैं। तो यहाँ पर 2020 है और आपका एग्जाम में कितना परसेंटेज नंबर आया है उसको लिखेंगे। इसके बाद अगर आपका ट्वेल्थ हो चुका है यानी कि इंटर हो चुका है तो यहाँ पर लिखेंगे ट्वेल्थ, नेम ऑफ बोर्ड, इसके बाद पासिंग ईयर, इसके बाद परसेंटेज। और अगर आपका ग्रेजुएशन भी हो चुका है तो यहाँ पर लिखेंगे ग्रेजुएशन और name of board, passing year और परसेंटेज। और इसके बाद अगर आपका कोई एक्स्ट्रा में क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि अगर आप आईटीआई, डिप्लोमा, पॉलिटेक्निक कोई भी है तो यहाँ पर आप लिख लीजिएगा। अगर आप कोई कंप्यूटर कोर्स किए हैं तो उसका नाम भी लिख सकते हैं, जैसे कि एडीसीए, डीसीए, टैली, तो यहाँ पर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं।
तो देखिए कुछ इसी प्रकार से अपना बायोडाटा को लिखा जाता है। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe जरूर करें।